नमश्कार मैं सुमिन बंसल टेरो कार्ड रीडर एंजल कार्ड रीडर आज फिर मैं हाजिर हूँ आप सब के बीज में उम्मीद करती हूँ कि आपका न्यू यर बहुत अच्छे से गया होगा आप सब लोगों ने बहुत एंजाई किया होगा और मैं आपके सुखद इसी के साथ आज हम राशी चक्र में तीसरा राशी फल लेकर आए हैं मिथुन राशी तो देखते हैं कि टेरो क्या कहता है टेरो के इन पत्तों में मिथुन राशी के लिए क्या राज चूपा है आज देखते हैं तो देखिए सबसे पहले मैं शुरुआत तरूंगी मिथु कि आप अविश्यक्ता से ज्यादा अपने उपर बर्डन ले रहे हैं और अब वक्त आगया है कि आप थोड़ा अपने बर्डन को कम कीजिए और अपने आपको अराम दीजिए और इस समय के लिए आप थोड़ा सा अंतरमुख हो जाए यानि कि मौन हो जाए अपनी फैमिली की जिर्मेदारियों के प्रति जरूरत से ज्यादा बोज लेने की अविश्यक्ता नहीं है और परवारिक जो आपके फैमिली डिसीजन है उनमें आप अपने घर के किसी बड़े सदस्य की मदद लीजी आप देखेंगे कि सब आपको स्पोर्ट कर रहे हैं ठीक है ना जब आप छोड़ा मॉल होकर बैठ जाएंगे तो सबको अपने अपनी जिम्मेदारियों का एहसास होगा और वो आपको स्पोर्ट करेंगे जहां तक मैं देख पा रहे हूं एक और कार्ड कि परिवार में कोई खुशी का महौल कोई शाधी का महौल या कोई प्रॉपर्टी बनने की स नाराज़ी का कुछ मुझे सीन नजर आ रहा है जिसने की परिवार के लिए बहुत महनती है हो सकता है कि वो ऐसा महिसोस करें कि उन्हें परिवार के लिए की गई महनत का कोई रिवार्ड नहीं मिलने है एक बात मैं आपको और ध्यान दिलाना का हूंगी कि यह कार्ड बोल रहा है कि परिवार की महिलाओं की सुरक्षा पर ध्यान दे नहीं तो कोई अप्रिया घटना हो सकते हैं उनके साथ कोई क्राइम हो सकता है मेरा ख्याल है आप इतने में समझ गए होंगे कि मेरा क्या संकेत है तो आप अपनी परिवार की महिलाओं की सुरक्षा करती क्रिपया स उनकी मेरी लाइफ के लिए जो मैं काड़ देख रही हूं कि वर्षरम में हो सकता है कि आप अपने जीवन साथी से कुछ अप्रिये प्रसंग छुपा के रखेंगे और आप उनसे शुरू से ही कुछ सावधानी रखें नहीं तो बड़ड़ हो सकती है कुछ मैं देख पा रहे और विश्वसनियता आप दोनों एक दूसरे पर विश्वास नहीं कर पाएंगे लेकिन आपको तालमिल बनाने की जरूरत है और सोच समझ कर कोई भी फैसला लेने की जरूरत है बैलेंस बनाने की जरूरत है जुलाई के बाद से कुछ आपके रिलेशन्स में अपने पोजिटिव सोच देंगे कुछ न्यू वेंचर पॉसिबल है कुछ न्यू आइडियाज और जो की सक्सेस्फुल रहेंगे और वर्षांत में आपके पार्टनर के साथ आपको कुछ खुशियों का महौल फील होगा कुछ खुशनूमा समचार आपको मिलेंगे और जिने नुसार का ही बीचे छूट गए थे उनमें एक नव जीवन संचार होगा तो आशा करती हूं कि आपका वैवाहिक जीवन भी अपने साथी के साथ वर्षांत में सही रहेगा लेकिन वर्षा रंभ में आपको बहुत साब्धन रहने की जरूरत है मिथुन राशी के जातकों क कुछ टेंशन्स और डिप्रेशन्स हों अलकोहल और ड्रग से दूर रहें मिथुन राशी के जाता तो अगर अपनी हेल्थ को अच्छा रपना चाहते हैं तो वो इन चीजों से बिल्कुल दूर रहें हो सकता है उनकी रातों की नहीं दूर जाए लेकिन अपने आपको ठीक में तक रहने वाली है मैं देख पा रही हूं कि यह स्थिती जो है आपकी साल के शुरू के छे महीनों में रहने वाली है उसके बाद आप बिल्कुल नॉर्मल हो जाएंगे मिथुन राशी के वो जातक जो अपने केरियर के लिए सोच रहे हैं उनके लिए कार्ड क्या बोलते हैं कार्ड बोलते हैं कि आप सांजेताय में कोई शुरूवात करने जा रहे हैं तो जैनवरी से मार्च तक का जो समय है उत्तम रहेगा जिहां आप पार्टनर्शिप कर सक सकते हैं एप्रिल से जून तक अगर आपको कोई पार्टनर मिलता है या आप कोई काम शुरू करना चाह रहे हैं तो आपको थोड़ा ठहराव की स्थिती मिलेगी वहां पर आपको कुछ ज्यादा ग्रोण नहीं मिलेगी लेकिन कुछ लोग जो मिथुन राशी के हैं वो अपने केरियर में जिसके लिए वो प्लान कर रहे हैं मिड एयर आते आते वो अपने प्लान को चेंज भी कर सकते हैं और काम के सिलसिले में वो लोग बाहर जा सकते हैं और जुलाई के बास से आप अपने आपको सही जगा पर पाएंगे आपको वहां मिल गया उसमें आप सक्सेस्फुल रहेंगे इसी के साथ मैं देखती हूं कि मिथुन रशी के जो जातक बिजनस में हैं उनके लिए यह साल कैसा रहने वाला है अगर आप प्रॉपर्टी संबंदी कोई विवाद चल रहा है मिथुन रशी के जातकों का तो उसका जल्दी ही कोई न कोई समधान उनको मिल जाएगा एप्रिल से जून तक अचानक धन लाग किस्तिती दिखाई दे रही है कुछ अच्छा लाब हो सकता है जुलाई के माह के बाद आपको कुछ विशेश लाब मिलेगा और आप एक मजबूत आधार के साथ अपने किसी भी प्रॉब्लम से निकल पाने में सक्षम होंगे यानि बिजनस के लिए भी अवराल काड अच्छे आ रहे हैं और इन्वेस्ट्मेंट बहुत इंपोर्टन होता है इन्वेस्ट्मेंट अगर हम अपने स्टार्स को देखकर इन्वेस्ट्मेंट ना करें तो कभी कभी हम इतना बुरे तरीके से फस जाते हैं कि उससे निकलना भी बड़ा मुश्किल लगता है इंवेस्टमेंट जी हाँ यहाँ पर कार्ट बोल रहा है कि समझदारी के साथ सोच समझ कर आप इंवेस्टमेंट करिए तो आपको लाब होगा बिना सोचे समझे बिना आ तक का टाइम जो है काफी अच्छा जाने वाला है ऑक्टूबर से दिसंबर में आप जो भी इंवेस्टमेंट करेंगे बैस सोच समझ करें नहीं तो आप हानी भी देख सकते हैं मैं देखना चाहूंगी कि मिथुन रशी के जो जातक है जो लव लाइफ में है किसी रिलेशन्शिप में है उनकी रोमेंटिक लाइफ कैसी रहने वाली है संबंध मैं देख पा रही हूं कि आपके अच्छे ही रहेंगे आप अपने पार्टनर के लिए बहुत अट्रेक्श करेंगे और कभी कभी आप बीच में बहुत पैशनेट फील करेंगे आप अपने पार्टनर को लेकर भाबुक भी हो जाएंगे और कुछ विश्यों पर आपके व्याचारिक मतभेद भी अपने पार्टनर के साथ हो सकते हैं और ऐसा होते होते मेडियर आते हो सकता है कि आप अपना सारा गुसा अपना सारा अक्रोश अपने पार्टनर पर डालने आप फूट पढ़ने लेकिन यहाँ पर गलती आपके होगी लेकिन संभालेंगे आपके पार्टनर उस संभालेंगे तो कुल मिलाकर लव लाइफ भी आपके ठीक ठीक जाने वाली है कोई चिंता की बात नहीं है education जो बच्चे पढ़ रहे हैं उनके लिए टेरो क्या कहते हैं तो मिथुनराशी के जो बच्चे हैं उनका देखते हैं education के लिए उनका कार्ड बोल रहा है कि यह दी आप अपने लिए निश्ठावान रहे जो आपने सोचा है आप उस विशे पर मेहनत करते रहे डटे रहे तो आप वो कर जाएंगे जो आपने सोचा है और मिथुनाशी के बच्चों ने अब तक जो ग्यानारजन किया था जो स्टडी उन्होंने क किया था वह सब फली भूत होगा उनको उसका बेस्ट रजल्ट मिलेगा MBA के स्टुडेंट क्वालिटी कंट्रोल OHS CA नेट्वर्किंग सॉफ्ट्वेर और ट्रांसपोर्ट फिल्ड में जो है उनको बहुत अच्छी सफलता मिलने वाली है विदेश में अगर स्टडी करना च बचों को एक रहे जरूर देना चाहूंगी कि एक बार आप सब कुछ ध्यान से रिवाइज करें पूरा दम लगाएं और फिर रिजल्ट देखें बहुत बड़ी है रिजल्ट मिलेगा आपको स्ट्रिक्ट्यालिटी जो अध्यातम में है इस वर्ष आगे बढ़ना चाह रह आपने जो कुछ भी अभी तक अपने अध्यातम जीवन में किया है अब आपको लगेगा कि आप विलकुल सही रास्ते पर थे और सबको आपकी बाते अच्छी लगेंगी आप जो भी बोलेंगे अपनी बात रख पाने में सक्षम होंगे सबको ये बाते समझ में भी और आपके पास क्या है आप यह भी देख पाएंगे कि आपके पास क्या है और दूसरों के पास क्या नहीं है इस अंतर को आप समझ पाएंगे और जो नहीं है जो औरों के पास नहीं है लेकिन वो स्पेशल जो आपके पास है उसे आप प्रस्तुत करने में सोसाइटी के साम में बिलकुल सच्छम होंगे आप विचारों को एक हैं ड्रिड रूप देने के लिए एक मूर्त रूप देने के लिए आप सिर्च की जिए फिर जिए और सोशल मीडिया कि मदत लीजिए और इससे आप धन आरजन भी अच्छा करेंगे, यानि आप कुछ सीख कर और उसमें प्रेक्टिस करना चाहते हैं, उसमें आप प्रफेशनली जाना चाहते हैं, तो आप ये कर पाएंगे, तो ये साल मिथुन रशी के जातकों के लिए बहुत अच्छा रहेगा, मुझे नहीं लगता कि कोई विशेश प्राब्लम है, तो उपाएं भी मैं बताना जरूरी नहीं समझती, फिर भी अगर आप अध्यातम में आगे जाना चाहते हैं, या और छोटी मोटी जो मैंने समस्या देखी है, तो उसके हिसाब से मैं आपको केवल एमेथिस्ट क्रिस्टल वियर करन को मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं, प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए, अच्छे चे कमेंट देजिए, इससे हम लोगों का होसला बढ़ता है, और और भी कुछ बहुत अच्छे चीजे लाने को मन करता है, धन्यवाद।